हेलो बच्चों, welcome in Charak Medical and NCERT classes. बच्चों जो ये सीरीज़ चल रही है ये चल रही है NCERT line by line first step series, ठीक है, समझ में आ गया। तो First Step सीरीज़ में हम उन बच्चों को पढ़ा रहे हैं बेसिकली जिन्होंने एक बार भी NCERT line by line ख़त्म नहीं की, नहीं की है। मीन्स वो iit की प्रिपरेशन कर रहे हो, NEET की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर CBSE के जो बच्चे हों। अब उनके साथ क्या प्रॉब्लम है, उन्होंने बहुत ज़्यादा कोचिंग से और सब कुछ अच्छे से तो पढ़ लिया, मगर उनको एग्जैक्ट नहीं पता NCERT हमें किस लेवल तक पढ़ा रही है। और जो हमारे जो कंसेप्ट क्लियर होते हैं वो पर्टिकुलर जब हम बुक से पढ़ते हैं, मीन्स लाइन बाय लाइन हम बुक को फॉलो करते हैं, तभी हमारे प्रॉपर कंसेप्ट क्लियर भी होते हैं। ठीक है बच्चों, तो जो भी बच्चे NEET वगैरह के प्रिपरेशन कर रहे हों या फिर बोर्ड के भी बच्चे हों, उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है ये सीरीज़। कम से कम आपको, चाहे आप इस सीरीज़ को फॉलो करें या अगर आप खुद पढ़ सकते हैं तो NCERT line by line एक या दो बार कंप्लीट NCERT कवर करनी ही पड़ेगी, तभी आपका, मैं गारंटी लेता हूँ, तभी आपका NEET वगैरह iit वगैरह जो भी एंट्रेंस के एग्जाम है उनमें अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। अब ये नहीं कि NCERT, अब NCERT से अपर लेवल की भी बुक हैं, कुछ बच्चे उनको फॉलो करते हैं तो वो भी बढ़िया है, बट आप NCERT अगर दी हुई है क्योंकि सेम क्वेश्चन भी उठ के आ जाते हैं पर्टिकुलर लाइन बाय लाइन। ठीक है बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। तो we have learn in section 2.4.3 that the vapour pressure of a solution decreases. तो वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन जो है डिक्रीज होता है, हमने पढ़ ही लिया है। कब, किस स्थिति में, जब non volatile solute is added to a volatile solvent. तो वोलेटाइल एक सॉल्वेंट था, ठीक है, ये लिया हमने और इसको थोड़ा बहुत हीट किया, हीट नहीं भी किया तो मॉलिक्यूल की एनर्जी, जिनकी ज़्यादा एनर्जी है वो ऊपर जाएँगे और वो क्या करेंगे, एवोपरेट होंगे। एवोपरेट होंगे तो ये तो बंद है, है ना, तो ये, ये तो ठीक है, ये एवोपरेट हो रहे हैं। अब मुझे एक चीज़ बताओ, ये एवोपरेट हो रहे हैं, अगर इसमें नॉन वोलेटाइल कोई भी मिला दें तो अब इनकी जगह पर कुछ कुछ जगह पर क्या होगा, कुछ कुछ जगह पर कौन ले लेगा, कोई कोई जगह नॉन वोलेटाइल होगा, तो उतने स्थित उतनी जगह पर तो नीचे से जो मॉलिक्यूल वोलेटाइल वाले आएँगे रुक जाएँगे। ठीक है, तो क्या होगा, ये फिर कम हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलो। There are many properties of solution, बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टी हैं सॉल्यूशन की। एक मिनट पेन सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं। हाँ, which are connected with this decrease of vapour pressure. तो हम बहुत सारी सॉल्यूशन की प्रॉपर्टी पढ़ेंगे जो किस चीज़ से कनेक्टेड हैं, decrease of vapour pressure. Vapour pressure क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है जब हम कौन नॉन वोलेटाइल मिक्स कर रहे हैं। These are relative lowering of vapour pressure of the solvent, solvent का relative lowering of vapour pressure of solvent. Depression of freezing point, depression मतलब डिप्रेशन होना मतलब वो नहीं जो तुम्हें है एग्जाम की वजह से, वो डिप्रेशन जब फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाता है of the solvent. Elevation of boiling point, boiling point बढ़ जाता है, ठीक है, ऑफ द सॉल्वेंट, ठीक है, and the osmotic pressure of the solution. तो ये सारी प्रॉपर्टी हम चेक करेंगे, देखेंगे, समझेंगे। All these property depends on the number of solute. एक मिनट बच्चों, आवाज़ थोड़ी कम आ रही होगी आई थिंक, एक मिनट।
हाँ, all these property depends on the number of solute particle irrespective of their nature relative to the total number of particle present in the solution. तो ये जो भी प्रॉपर्टीज हैं डिपेंड किस पे करती हैं, सॉल्यूट पार्टिकल पे करती हैं। मतलब नेचर कैसा भी है उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप ग्लूकोज मिला रहे हो, आप सोडियम क्लोराइड मिला रहे हो, ठीक है। Such properties are called, इन सब इन प्रॉपर्टीज को बोला जाता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। कौन कौन सी? देयर आर ये relative lowering of vapour pressure of solvent, depression of freezing point of the solvent, elevation of boiling point of the solvent and osmotic pressure of the solution. तो कॉलिगेटिव, ये हाँ, कॉलिगेटिव किससे बना है? को मीन्स टुगेदर, आपस में। कॉलिगेटिव जो प्रॉपर्टी है, ligare means colligative mean to bind, bind होना। In the following section we will discuss these properties one by one, एक एक करके हम ये डिस्कस करेंगे। तो पहली प्रॉपर्टी बच्चों डिस्कस करते हैं, relative lowering of vapour pressure. Relative lowering of vapour pressure से क्या पता चल रहा है? तो we have learn relative lowering मतलब कम होना, एक मिनट, लोवरिंग मतलब कम होना, वेपर प्रेशर कम हो जाएगा। अब कम कैसे होगा ये तो पता है आपको, वेपर प्रेशर कम कैसे होता है। जब एक बार बताओ, आप ये सॉल्वेंट लिया था, ठीक है, ये सॉल्वेंट लिया था, तो इनके जो मॉलिक्यूल थे, इनके जो मॉलिक्यूल थे ये क्या आ रहे थे, ऊपर आ रहे थे, तो ये इधर से आ रही है, ये ऊपर से आ रहे, तब जाके ये यहाँ पर आ रहे हैं। तो ये मॉलिक्यूल फिर वेपर प्रेशर लगा रहे थे। अब इसमें एक सॉल्यूट ऐसा डाल दिया जो वॉलेटाइल नहीं है, तो वो जहाँ जहाँ पे ये अपनी अपनी जगह पर अपनी अपनी बहुत जगह इसने घेर ली। तो अब जो नीचे से आएंगे, नीचे से कौन आएगा, नीचे से जो आ-, आने वाले थे कौन, वॉलेटाइल जो भी सॉल्वेंट है, तो अब वो तो ये जगह घिर गई, तो वो ऊपर आएगा तो कम हो जाएगा वेपर प्रेशर, ठीक है। तो we have learn in section 2.4.3 in that the vapour pressure of solvent in the solution is less than, क्या होता है प्रेशर सॉल्वेंट का less than, uh, that of the pure solvent. तो प्योर सॉल्वेंट से क्या होता है, कम होता है। क्यों? सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन में क्या मिले हुए हैं, जो अभी बताया था, है ना। Raoult establish that the lowering of vapour pressure, जो ये कम हुआ vapour pressure, depends only on the concentration of the solute particle. केवल सॉल्यूट पार्टिकल की वजह से ही तो कम हुआ, वे उन्होंने जगह घेर ली। And is independent of their identity, मतलब उन, वो किस चीज़ के हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। The equation 2.20 given in section 2.4.3 establish the relationship between vapour pressure of the, हमने पढ़ी हुई है relationship, vapour pressure of the solution, mole fraction and vapour pressure of the solvent. ये क्या है, ये आपने पढ़ी हुई है। ये क्या है, ये P1 क्या है, वेपर प्रेशर किसका था, सॉल्वेंट का, किसमें, सॉल्यूशन में मिलाने के बाद। अब ये क्या है, ये है प्योर होता, अगर, अगर केवल प्योर है, उसमें कोई भी आपने सॉल्यूट वगैरह नहीं मिलाया है, ठीक है, ये प्योर है, इसमें नहीं मिलाया यानी, ठीक। ये क्या है, ये मोल फ्रैक्शन है उसका, है ना। तो कितना मतलब मोल प्रेजेंट है, कितना, कितने परसेंट, परसेंट की तो बात होती नहीं यहाँ, तो 1 से कंपेयर करते हैं। मान लो अगर 2 है, 2 कंपोनेंट है, 1 प्लस एक का नाम है ए और एक का बी, तो ये अगर पॉइंट फोर है तो इट मीन्स अगर यही मिले हुए हैं तो ये पॉइंट सिक्स है, यानी कि टोटल को मानते हैं हम वन, है ना, ठीक। Delta P one is equal to, अब देखो delta P one the reduction, अब कुछ ना कुछ the reduction in the vapour pressure, जो भी, एक मिनट ये कबाड़ जरा थोड़ा सा ज़्यादा ही, हाँ तो रिडक्शन, हाँ रिडक्शन जो कम होगा in the vapour pressure of solvent, जो भी वेपर प्रेशर कम हुआ है ऑफ सॉल्वेंट का डेल्टा पी वन, उसको हमने डेल्टा पी वन से दिखा दिया। वो कितना हुआ, पहले क्या था, इनिशियल क्या था, मतलब अगर प्योर है तो पी वन नॉट था, माइनस इम्प्योर मतलब आफ्टर मिक्सिंग, यानी कि सॉल्यूशन का एक तरह से सॉल्यूशन में सॉल्वेंट का ये प्रेशर है ना, तो P one naught minus P one naught X one, ये आपने डाल दिया ये वाला, ठीक है। अब जब आपने ये डाल दिया तो कॉमन ले लो, P one naught minus one minus X one, ये आ जाएगा वन माइनस एक्स वन। अब आप ये डालते हो कि आपको पता है अगर दो कंपोनेंट हैं तो X one plus X two कितना होता है टोटल, इसके मोल फ्रैक्शन प्लस इसके टोटल मोल फ्रैक्शन, मतलब कितने हो जाएंगे, वन हो जाएगा। यही तो आपने पढ़ा है बचपन से, यानी कि हमने अभी पढ़ा था, ठीक है। तो X two is equal to क्या हो गया, X one plus X two, दोनों के मोल फ्रैक्शन का टोटल होता है वन, तो X two is equal to कितना हो गया, वन माइनस एक्स वन, यही तो हो गया, ये इन्होंने डाल दिया है वन माइनस एक्स वन। तो इसको आप क्या लिख सकते हो, एक्स टू लिख सकते हो, एक्स टू लिख दोगे तो P one naught X two, तो डेल्टा पी वन क्या हो गया, डेल्टा पी वन क्या हो गया, पी वन नॉट और एक्स टू, ये किसके मोल हो गए, ये किसके मोल फ्रैक्शन हो गए, ये हो गए mole fraction of solute, solute के मोल फ्रैक्शन हो गए, ठीक है बच्चों। इन ए सॉल्यूशन, अब सॉल्यूशन में containing several non volatile solute, बहुत सारे नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है, ठीक है। तो lowering of the vapour pressure depends on the sum of mole fraction of different solute, तो उन सबका टोटल कर दिया हमने, मोल फ्रैक्शन देख लिया, जितने भी सॉल्यूट हैं जो नॉन वोलेटाइल थे। इक्वेशन 2.24 कैन बी रिटर्न कैसे लिखी जा सकती है, तो 2.24 क्या है, ये है, ठीक है, ये, ठीक है। तो अब देखो, अब ये डेल्टा पी वन है इज इक्वल टू, अब ये तुम इस तरह भी लिख सकते हो, ये, ये देखो, तो डेल्टा पी वन अपॉन ये पी वन नॉट आ गया नीचे, पी वन नॉट, ठीक है जी, ओके, इज इक्वल टू ये क्या है, एक्स टू, यानी कि ये मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट है ना, ये यही तो है। अब डेल्टा बी पी वन क्या था बताओ जरा, डेल्टा पी वन क्या था, जो डेल्टा पी वन कितना आया है, जो शुरुआत में अगर केवल सॉल्वेंट होता उसका यानी कि एक्चुअल वेपर प्रेशर और माइनस पी वन, यही तो है, upon delta P one naught.
अपॉन, सॉरी डेल्टा लिख रहा हूँ, पी वन नॉट, ये यही तो है ना, तो कितना हो गया, ये हो गया मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट। अब ये जो क्वांटिटी है, ये जो चीज़ है, the expression on the left hand side of the equation as mention earlier is, ये जो चीज़ है ये क्या बनेगी, ये चीज़ क्या बनेगी, relative lowering of vapour pressure. Relative मतलब रिलेटेड, आपस में रिलेटिव करना, लोवरिंग मतलब कम होना vapour pressure, and is equal to the mole fraction of solute. ये देखो mole fraction of solute. The above equation can be rewritten as, ये देखो ये P one naught minus P one upon P one naught, ठीक। तो ये क्या है, एक्स टू क्या है, ये है मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट। तो मोल फ्रैक्शन को आप कैसे लिख सकते हो बताओ जरा, तो मोल सेकेंड, इसके मोल सॉल्यूट के मोल अपॉन टोटल मोल, है ना। ये क्या हो गया, सॉल्यूट के मोल, सॉल्यूट के मोल अपॉन व्हाट, ये है what is this is the total mole, है ना, टोटल मोल उस सॉल्यूशन में जो टोटल मोल है, ठीक। अब देख लो जरा, ये भी फॉर्मूला लिख दो जरा आप, ये भी फॉर्मूला में काउंट करा जाएगा, ठीक है, ओके। हाँ, here N one and N two are the number of moles of solute. भैया ये जो बीकर है इसमें केवल सॉल्वेंट है और प्लस सॉल्यूट, यही तो है। And solute respectively present in the solution. For dilute solution की बात करें, मतलब बहुत ज़्यादा डाइल्यूट जो सॉल्यूशन है तो उसमें क्या है, यानी कि डाइल्यूट का मतलब क्या है, उसमें तो मोस्टली सॉल्यूट सॉल्वेंट ही है और सॉल्यूट जो है सॉल्यूट है बहुत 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 कम। तो नीचे वाला एन टू की जगह आप एन टू बहुत छोटा छोटा हो गया एन वन से, तो हेंस नेग्लेक्ट एन टू कर दोगे डिनोमिनेटर में, ठीक है। तो P one naught minus P one upon P one naught, ये जो डेल्टा पी है रिलेटिव लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, ये N two by N one हो जाएगा, ठीक है। अब, अब आप यहाँ पे क्या लिखा है कि N one by N two, इस सर ये, ये कैसे आ गया, ये कन्फ्यूजन है बहुत। तो भैया ये दोनों फॉर्मूले आप याद कर लो, और ये कैसे आया बहुत आसान है, याद कर लो। मोल्स इज इक्वल टू होता है given mass upon molecular mass. समझ में आया बच्चों, बहुत आसान है, बहुत हलवा है, ठीक। Here W one and W two are the masses of M one and M two, ये दोनों, दोनों के लिए तुमने डाल दिया है। W one and W two are the masses of, ये W one and W two are the masses of M one and M two are the molar masses of the solvent के हैं और सॉल्यूट के हैं। ये सॉल्वेंट डब्ल्यू वन एम वन, ये किसकी बात हो रही है, सॉल्वेंट की। टू को हमने लिया था क्या, सॉल्यूट के लिए, W two M two, W two मतलब ग्राम कितना है और M two molecular mass can be calculate कर सकते हो आप चुपचाप होके, ज़्यादा टेंशन मत दो। ये न्यूमेरिकल है, ये हम इसकी तरफा नहीं देखना हमें, ठीक।
हाँ जी, सेकेंड प्रॉपर्टीज देखो जरा बच्चों, बहुत आसान है, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, कि भाई एलिवेशन मतलब बढ़ जाना बॉइलिंग पॉइंट का। तो बॉइलिंग पॉइंट कैसे, किस वजह से बढ़ रहा था बॉइलिंग पॉइंट? अच्छा एक बार बताओ, वेपर प्रेशर जितना ज़्यादा होगा उतना ही कम क्या होगा बॉइलिंग पॉइंट। यही तो है, जब वेपर ज़्यादा बन रही हैं तो हमें तो बहुत फिर बॉयल वो जल्दी हो जाएगा ना, तो वेपर प्रेशर जितना ज़्यादा होगा बॉइलिंग पॉइंट उतना कम होगा, इसीलिए ये लिखा है एलिवेशन मतलब बढ़ना, बॉइलिंग पॉइंट का बढ़ना। तो ये किसके लिए हो जाएगा, क्यों बढ़ जाएगा ये एक बार बताओ। ये ये क्या है, ये सॉल्यूशन की बात चल रही है, ठीक है सर, ये बात चल रही है सॉल्वेंट की, केवल सॉल्वेंट, ठीक है। तो अब सॉल्वेंट की बात चल रही है, तो जब इसमें आपने ये डाल दिए, सॉल्यूट डाल दिए थे, तो इसका वेपर प्रेशर हो जाएगा कम, यानी कि बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा इसका, ये रहा, है ना। तो यही है elevation of boiling point, solution वाली बात हो रही है, सॉल्यूशन वाले बीकर में। तो आपने पढ़ा है पांचवी क्ला-, पांचवी यूनिट में, इलेवेंथ में, that the vapour pressure of a liquid increases, vapour pressure बढ़ जाता है विद इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर। जब आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा। It boils at the temperature at which its vapour pressure is equal to the atmospheric pressure. तो भाई ये जो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता था कि जब वेपर प्रेशर इक्वल हो जाता है किसके, इक्वल टू द, इक्वल हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के। ठीक है सर, ये भी पता है हमने। तो इस एग्जाम्पल के तौर पे वाटर बॉयल्स एट तीन सौ तिहत्तर पॉइंट फाइव वन के सौ डिग्री सेल्सियस से वाटर बॉयल होता है, बिकॉज एट दिस, इस टेम्परेचर पे बात करें vapour pressure of water, water का जो वाटर वेपर प्रेशर होता है ना, तो वो one point zero one three bar यानी कि वन ए टी एम होता है। तो पानी का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर वन ए टी एम होता है, क्या वेपर प्रेशर है ना, इसी वजह से इसी टेम्परेचर पे ये क्या हो जाता है, बॉयल हो जाता है ये, ठीक। We have also learn in the last section that vapour pressure of the solvent decreases. Vapour pressure जो है वो घट जाएगा in the presence of non volatile solute. अगर आप इस डब्बे में नॉन वोलेटाइल डालोगे तो वेपर प्रेशर घट जाएगा। Depict the variation of vapour pressure of pure solvent and solution as a function of temperature. Temperature का फंक्शन है भाई, टेम्परेचर बढ़ा रहे हो आप तो वेपर प्रेशर बढ़ रहा है। मॉलिक्यूल में, इस बीकर में जो मॉलिक्यूल हैं, इस जगह में जो मॉलिक्यूल हैं वे एनर्जी ले रहे हैं और जा, जा रहे हैं और ज़्यादा ज़्यादा उड़ रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पे vapour pressure of an aqueous solution of sucrose, तो ये देख लो जरा, vapour pressure of an aqueous solution of sucrose, sucrose का एक्वस सॉल्यूशन लो, यानी कि ये डब्बा लिया, सुक्रोज चीनी डाली घर की और ये पानी था ही और ये एक्वस सॉल्यूशन मिक्स कर दिया भैया, is less than one point zero one three bar at तीन सौ तिहत्तर केल्विन। तो क्या हो जाता है, वो कम हो जाता है। कितना हो जाता है, one point zero one three bar से कम। क्यों? क्योंकि अब जो है, अब क्या दिक्कत है, अब इसमें तो पानी भी है, पानी भी है और प्लस क्या हो गया, ये सॉल्यूट भी हो गया, मिक्स हो गया है, ठीक है। अब इसकी वेपर प्रेशर तो कम बनेगी, पानी की तो कम बनेगी ना।
In order to make this solution boil, इसे बनाने, इस सॉल्यूशन को बॉयल करने के लिए अगर इसे, its vapour pressure must be increase to 1.013 bar by raising the temperature above the boiling temperature of the pure solvent. तो जो प्योर सॉल्वेंट को आप सोच रहे थे 100 डिग्री सेल्सियस में वे-, वेपर बन रही है, बॉयल हो जाएगा ये, तो अब जब आपने सुक्रोज मिला दिया है, अब इससे ज़्यादा पे हो गए। थस द बॉइलिंग, हाँ, thus the boiling point of solution is always, boiling point है ना सॉल्यूशन का हमेशा higher than that of boiling point of pure solvent in which the solution is prepare in shown figure 2 point. तो सॉल्यूशन का हमेशा ज़्यादा होगा, ये देखो सॉल्यूशन का है ये, ये है सॉल्वेंट का, ये देखो बॉइलिंग पॉइंट, ये boiling point of solvent solution ये ज़्यादा है, ये देखो ज़्यादा है, ये टीबी है ना बॉइलिंग पॉइंट ऑफ, ये देखो ये ज़्यादा हो गया ना, और ये टी बी नोट, ये देखो ये टी बी, ये बॉय, ये जो है डेल्टा टी बी, ये है elevation, elevation of boiling point. समझ में आ गया बच्चों? बहुत आसान है, बहुत हलवा है। ये देखो आप, हमने कितने पे पानी पिंग, कितने पे बॉयल होता था पानी, बॉयल तो वन एटी, जब वेपर प्रेशर कितना हो जाता था वन एटीएम के पास में हो जाता था, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाता था तब होता था। तो अब देखो सॉल्वेंट ये हो रहा है वन एटीएम के पास। अब ये सॉल्यूशन का जब आपने क्या डाल दिया इसमें, जब आपने डाल दिया, एक मिनट, जब आपने डाल दिया वो सॉल्यूट, उन्होंने सॉल्यूट ने जगह ले ली, अब वेपर प्रेशर कम बना। वेपर प्रेशर अगर वेपर प्रेशर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है बॉइलिंग पॉइंट के, तो अब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया, ये नज़र आ रहा होगा आपको, बहुत आसान है, बहुत हलवा है। चलो चलो, हाँ हाँ, ये देख लो ज़रा। हाँ, similar of lowering of vapour pressure the elevation of boiling point also depends. Similar जैसा वेपर प्रेशर कम हो रहा है ना, वेपर प्रेशर उसके वेपर कम बन रहे हैं, तो एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट बढ़ रहा है, तो depend on the number of solute molecule rather than their nature. तो ये कितने सॉल्यूट, कितनी जगह कितने सॉल्यूट पार्टिकल हैं, इस पे डिपेंड कर रहा है ये। A solution of 1 mole of sucrose in 1000 gram of पानी, अगर 1000 ग्राम आपने पानी लिया ये, ठीक है, ये लिया 1000 ग्राम पानी, ठीक, 1 केजी पानी लिया आपने, इसमें 1 मोल डाला, 1 मोल डाला सुक्रोज और वाटर बॉइल्स एट, ये कितना 313 एट 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। अब दोबारा देख लो, समझ लो इसको, ये क्या कह रहे हैं। देखो जब भाई खाली पानी था तो पानी कितने पे हो रहा था, पानी तो 100 डिग्री सेल्सियस मतलब तीन सौ तिहत्तर पॉइंट वन फाइव केल्विन, एक मिनट, वन फाइव केल्विन पे हो रहा था। अब आपने अगर इसमें सुक्रोज डाल दिया, क्या डाला है, सॉरी, हाँ सुक्रोज डाला है, तो अब ये तीन सौ तिहत्तर पॉइंट फाइव टू, थोड़ा सा बढ़ गया ये टेम्परेचर एट 1 एटमॉस्फेरिक, एक एटीएम एटमॉस्फेरिक प्रेशर अगर 1 एटीएम है तो अब ये थोड़ा सा टेम्परेचर आपको ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा।
चलो कोई दिक्कत नहीं, बढ़ा देंगे, हमारा क्या है। Delta T B naught be the boiling point of, ये टी बी, ये boiling point, boiling temperature, boiling point of pure solvent and T B be the boiling point of the solution, है ना। टी बी क्या है, boiling point of the solution, और टी बी नॉट मतलब प्योर। तो पहले मुझे बताओ ज़्यादा किसका है, बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा किसका रहेगा। The increase in the boiling point delta T B जो कितना बढ़ा है वो कितने के बराबर है, टी बी। जो टी बी किसका है, boiling point BP, blood pressure नहीं, boiling point of the solution, ठीक। और टीबी नॉट ये क्या है, boiling point of the, boiling point of the solu solvent जो प्योर वाला, is known as the elevation. ये एलिवेशन, ये जो डिफरेंस है ये क्या कहला रहा है भाई, ये कहला रहा है एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट। ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है, आसान है, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत आसान है। चलो, experiment have shown that the dilute solution, experiment ने देखा dilute solution, the elevation of boiling point delta TB, जो ये डेल्टा टीबी ये बात कर रहे हो ना आप, इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यानी कि डेल्टा टीबी जो भी एलिवेशन बॉइलिंग पॉइंट जो बढ़ा है, directly proportional to the molal concentration, तोतला वाला molal concentration of the solute in the solution. तो ये डेल्टा टीबी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मोलल कंसंट्रेशन, ठीक है, molal concentration of the solute, solute की मोलल कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट, ठीक है, ठीक। अब इसको इक्वल किया तो delta TB is equal to K K B into M आया। अब के के बी क्या है ये जरा, K B is called, K B क्या कहलाता है, boiling point elevation constant, molal elevation constant, ebullioscopic constant, ये बाय नेम भी आए हुए हैं। The unit of K B is, जो यूनिट है के बी की निकालोगे आप, निकाल लेना kilo KG per mole, sorry sorry kelvin KG per mole. Values of KB for some common solvent are given table 2.3। तो कुछ दी हुई हैं को याद रखने के लिए, एक उन्होंने जनरली कंपेयर के लिए। W2 gram of solute of molar mass M2 is dissolved in W1 gram of solvent, then molality M of the solution is given by the expression. अब इन्होंने मोलल्टी की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग उन्होंने बता दिया। तो मोलल्टी क्या थी मुझे बताओ जरा, मोलल्टी क्या थी, मोलल्टी के अकॉर्डिंग देखो। अब ये है mole upon weight of solvent, weight of solvent in kilogram, यही तो था, आपने यही तो लिखा था, ठीक है जी। तो बात तो ग्राम में चल रही है, कोई भी दिक्कत नहीं। तो मोल क्या लिख दिया, given mass upon molecular mass, ये तो बन गया मोल वाली बात। और ये डब्लू वन जो भी ग्राम में चल रही थी अपॉन में थाउजेंड हो गया, ये आ गया के जी। तो थाउजेंड इंटू डब्लू टू, ये ऊपर चला गया, ये नीचे M two upon M two upon W one, ये देखो।
तो substitution the value of molarity, molality की इन इक्वेशन 2.30। तो ये जो ये चीज़ है, ये, ये 2.30 में रख दो ज़रा। 2.30 क्या थी, delta T B is equal to K B into M. तो अब क्या हो जाएगी, delta T, T B is equal to K B into, अब ज़रा रखो thousand into W two upon M two into W one, बस ये बन गया आपका फार्मूला डेल्टा टी बी। ठीक है, अगर आपको एम टू निकालना है तो ये एम टू इधर आ जाए और डेल्टा टी बी इधर आ जाए, तो भाई दोनों को गायब कर दो, लो लो निकालना है तो, तो ये एम टू इधर कर दो, डेल्टा टी बी इधर कर दो, ये बन गया फॉर्मूला। जरा नज़रों के सामने से एक बार निकाल लेना, ठीक है जी, ओके। अब देख लो जरा, हाँ, Thus in order to determine M two पता लगाने के लिए अगर आपको molecular mass of the solute लगाना है तो मो-, मोलिकुलर, मोलिकुलर, हाँ, molar mass of the solute, known mass of solute in known mass of solvent is taken, ये सब सारी चीज़ें लोगे। Delta T V is determined experimentally for a known solvent whose K V value is known. तो ये सब एक्सपेरिमेंटल वैल्यू देख के अपना आराम से ये निकाल लोगे, ये सब चीज़ें दी हुई होंगी, मिल जाएंगी तो एक्सपेरिमेंटली, ठीक है। चलो और आगे क्या बता रहे हैं जनाब, तो ये एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल आप कर लेना, ठीक। चलो अब डिप्रेशन, ठीक है, डिप्रेशन जो कि कौन सा वाला डिप्रेशन है ये, डिप्रेशन मतलब कम होना, जो कि आप, आप वाला डिप्रेशन नहीं है जो आपको हो रखा है एग्जाम में, जो कि बहुत गलत है, टेंशन है। तो डिप्रेशन मतलब कम होना, कम होना। फ्रीजिंग पॉइंट यानी कि फ्री, फ्रीज क्या होगा, फ्रीजिंग पॉइंट। तो फ्रीज हो रहा था भाई, क्यों, कैसे, क्या भाई, कैसे, देखो दे रहा, ऐसा सोच के चलो, ये सॉल्वेंट है, ठीक है, है, आपने इसमें सॉल्यूट डाला, हाँ डाला, सॉल्यूट के जरा ऐसे गोल गोल ये मॉलिक्यूल आ गए, ठीक है, आ गए, ठीक, ओके। अब जब ये सॉल्वेंट के, सॉल्वेंट के ये ऊपर आ जाएंगे, ये वेपर प्रेशर लगाएंगे ना, ये वेपर प्रेशर लगाएंगे, ठीक है, ये लेकिन कम लगाएंगे, ये तो पता है। यानी कि अब जब ये जो पहले था, पहले, पहले तो बहुत ज़्यादा क्या हो रहे थे, एवोपरेट हो रहे थे, मगर अब ड्यू टू ये मिला दिया आपने, क्या मिला दिया, सॉल्यूट, अब बहुत ज़्यादा वेपर प्रेशर नहीं बनेंगे। जब नहीं बनेंगे तो इसका मतलब फ्रीजिंग आसान होगा, फ्रीजिंग आसान होना, फ्रीज होना, जमना, है ना, यही तो है। अब इससे रिलेटेड कुछ हम चीज़ पढ़ेंगे।
ठीक, देखो ये इन्होंने दिया हुआ है टेम्परेचर केल्विन में, ठीक, ये वेपर प्रेशर दिया हुआ है। अब ये ज़रा देख लो ज़रा, ये लिक्विड सॉल्वेंट है, ठीक है, और ये क्या हो रहा है, वेपर प्रेशर इसकी कम बन रही है, नीचे जा रहा है ग्राफ या ऊपर जा रहा है, जो भी किसके अकॉर्डिंग। अब देखो टेम्परेचर कि ये है टेम्परेचर, ये देखो नीचे जा रहा है। अब सॉल्यूशन का इसके नीचे होगा, क्योंकि सॉल्यूशन का क्या होगा, सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाएगा। अब इन्होंने फ्रीजिंग पॉइंट ये कम हो जाएगा, ये देखो ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये डेल्टा टी एफ, ये फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाएगा। क्यों? वेपर वेपर ऊपर कम जाएंगी तो फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाएगा। अब ये फ्रीजिंग कब किस कंडीशन में होता है, जब कोई चीज़ आप बॉयल बोलते हो तो वो किस कंडीशन में बोलते हो, वो आप ये बोलते हो कि जब क्या हो जाता है, ये जो इसका वेपर प्रेशर लग रहा है, vapour pressure atmo vapour pressure of liquid, vapour pressure of vapour pressure of liquid किसके बराबर हो जाता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाता है। अब फ्रीजिंग पॉइंट समझते हैं जरा। द लोवरिंग कम होना of vapour pressure of a solution, वो वेपर क्यों कम हो रहा था, causes a lowering of the freezing point भी कम हो जाता है compare to that of the pure solvent. अगर हम solvent, we know that at the freezing point of a substance that the solid phase in in a dynamic equilibrium with the liquid phase. तो सॉलिड फेज इन डायनेमिक, देखो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ किसी भी चीज का फ्रीजिंग पॉइंट क्या है, जब solid phase in the dynamic equilibrium, solid phase in the, ये देखो ये डायनेमिक इक्विलिब्रियम हो विद द लिक्विड फेज, ये लिक्विड फेज है, ये लिक्विड फेज है, और ये डायनेमिक इक्विलिब्रियम सॉलिड फेज से हो तो ठीक। The freezing point of a substance may be defined as the temperature at which the pressure of the substance in its liquid phase. ये देख लो जरा, पूरी लाइन पढ़ लो पहले, एक मिनट, हाँ ये thus the freezing point of the substance may be defined. Freezing point किसे कहते हैं, वो टेम्परेचर जिस पे vapour pressure of the substance in liquid phase, तो vapour pressure of the substance in liquid phase is equal to is vapour pressure in the solid phase. तो वेपर प्रेशर सॉलिड फेज के बराबर हो जाता है जो vapour pressure of substance in liquid phase के लिए के दोनों के, तो वो चीज़ होती है फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है, ये पता चल गया क्या होता है फ्रीजिंग पॉइंट। तो vapour pressure of substance in liquid phase, vapour pressure of substance in liquid phase, ठीक, liquid phase, vapour pressure of substance in solid phase, solid phase के बराबर हो जाता है।
ठीक है। A solution will freeze when its vapour pressure equals the vapour pressure of the pure solid sol, ठीक है, सॉल्वेंट एज इज क्लियर फ्रॉम, ये 2.8 से नज़र आ रहा होगा, ठीक है। ये जो है, ये, ये जो है सॉल्यूशन का घट गया ना, ये, ये यहाँ तक ये घट गया, या सॉल्यूशन का ये इस टेम्परेचर पर आ रहा था, ये जो जगह है, ये जो जितना ये है डेल्टा टी एफ। राउल्ट लॉ ने क्या बताया, अकॉर्डिंग टू राउल्ट लॉ देख लो, जब non volatile solid is added to the solvent, solvent में नॉन वोलेटाइल ऐड किया जा रहा, जा रहा है तो वेपर प्रेशर तो कम हो जाता है, पता ही है, मॉलिक्यूल घेर लेते हैं जगह मो-, उसके जो आप ऐड कर रहे हो। Then now it would become equal to that of solid solvent at lower temperature, thus freezing point of the solvent decreases. तो फ्रीजिंग पॉइंट, अ, सॉल्वेंट का कम हो जाता है, ठीक है। तो T F naught, T F naught किसका है ये, be the freezing point of pure solvent का, ये फ्रीज हो रहा था, वो जम रहा था, टी एफ नॉट के बोल दिया उसे, केवल प्योर सॉल्वेंट के लिए। जब उसमें कुछ भी चीज़ें, ठीक है, रेत वेत कुछ मिलाया, कुछ भी सोडियम क्लोराइड सुक्रोज कुछ मिलाया, T F be its freezing point when non volatile solute is dissolve in it, तो नॉन वोलेटाइल जब मिलाया तो decrease in the freezing point delta T F is equal to क्या बोल दिया, T F naught minus T F is known as the depression in the freezing point. तो इसको बोल दिया depression in the freezing point. Similar to elevation on boiling point, boiling point के जैसा एलिवेशन हमने दिखाया था, depression of the freezing point delta T F for dilute solution, मतलब जो बहुत डाइल्यूट मतलब थोड़ा बहुत ही आपने सॉल्यूट मिलाया, ideal solution, it directly proportional to its molality, molality total वाला ऑफ द सॉल्यूशन। तो डेल्टा टी एफ ऑल्सो किसमें, एम मो, मोलल्टी, ठीक। तो delta T F is equal to, इधर उधर के बी था, इधर आ गया K F into M. The proportionally constant K F which depends on the nature of the solvent is known as freezing point depression constant, ठीक है, और मोलल, मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट और क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। तो आपको अगर आएगा क्रायोस्कोपिक मतलब क्या है ये, K F. The unit of K F is kilo K G per mole, है ना, ठीक है। तो अब देखो जरा समझो पहले तो के, अच्छा मैंने ये, ये ना यूनिट इसकी ये केल्विन है, बार बार मुंह से निकल जाता, ठीक है, उसमें भी ध्यान रख लेना, केल्विन ही बोली थी शायद। Value of K F for some common solvent are listed नीचे दी हुई है, तो देख लेना, समझ लेना, देख लेना एक बार, ठीक ठीक। ये के एफ के बी की इन्होंने यूनिट दिखाई हुई है। फिर उसके बाद ऑस्मोटिक प्रेशर देखना जरा कितना बचा हुआ है, 2 3 4 पेज बचे हुए हैं, ठीक है, अभी कोई बात नहीं, पढ़ो ज़रा, जल्दी हो जाएगा। हाँ ठीक है, तो ये लिखा हुआ है W two gram of the solute having molar mass, W two M two है, किसके लिए ये जो सॉल्यूट लिया था आपने प्रेजेंट इन ये सॉल्वेंट या W one gram of solvent produce the depression in freezing point delta T F of the solvent, then molality of the solute solute is given by, ये हमने जैसे, ओ सॉरी एक मिनट, हाँ जैसे उसमें निकाला था ये निकल गया है ना। ये क्या है, मोललिटी क्या है, ये क्या है, mole upon solvent in KG, यही तो है। तो इसी तरह ये वैल्यू सेम सेम डाली जैसे हमने उसमें डाला था, और ये डेल्टा टी एफ, ये फॉर्मूला याद कर लो, ये निकल गया एग्जैक्ट जैसे उसमें हमारा निकला था। ठीक है बच्चों, किस में निकला था, हमने के बी में देखा था। तो thus for determine the molar mass of the solute we should know the quantities. अगर आपको मोलर मास निकालना है, यानी कि ये एम टू निकालना है, तो ये वैल्यू डालो बाकी और आपका निकल जाएगा। ठीक है, अब कहीं कहीं क्या दिक्कत आएगी, वैसे मतलब एडवांस एडवांस लेवल की बात हो रही है, मोस्टली दिया ही जाएगा। के एफ एंड के बी अगर नहीं दिया हुआ, which depends upon the nature of the solvent पे डिपेंड करते हैं, can be ascertained from the following relationship. तो आर गुणा M one T F square upon thousand into delta H fusion, है ना, के एफ के लिए फ्यूजन होता है, और के बी है ना बॉइलिंग पॉइंट के लिए वेपराइजेशन होता है डेल्टा एच। ठीक है, तो बस ये एक बार देख लो, इसमें ज़्यादा बहुत ज़्यादा डीप मत जाओ, बस इतना देख लो एक बार। ये ये होता है फॉर्मूला, चाहो तो ये छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बस मैंने पढ़ा दिया है। Here the symbol R and M one stand for gas constant and molar mass of the solvent. तो भैया ये जो आर है और क्या एम वन है, तो आर तो गैस कांस्टेंट है ही, और एम वन क्या दिया हुआ है, molar mass of the solvent का molar mass respectively. And T F and T B denote the freezing point. T F क्या है इसका, ये फ्रीजिंग पॉइंट है, ठीक है, तभी तो फ्यूजन होगा। और ये टी बी के बारे में क्या बात हो रही है कि ये बॉइलिंग पॉइंट है of pure solvent respectively in kelvin में। Further delta H fusion and delta H vaporization, ये डेल्टा एच फ्यूजन और delta H vaporization represent the enthalpy for the fusion. तो ये एंथैल्पी फ्यूजन की, ये फ्यूजन वाली एंथैल्पी फ्यूजन की ये क्या है एंथैल्पी, और this one is the enthalpy vaporization of the solvent respectively. ठीक है बच्चों, तो ये एक बार डाटा दिया हुआ है, थोड़ा सा देख सकते हो। ठीक, अब देख लो जरा, ये न्यूमेरिकल आ गया। हाँ, अब है ऑस्मोसिस एंड ऑस्मोटिक प्रेशर। ठीक है, तो ये हमारा ये कितनी देर है भाई, ये कहाँ तक चल रहा है, इतना देखना, रिवर्स ऑस्मोसिस, अच्छा कोई दिक्कत नहीं है, बहुत आसान है।
हाँ, तो ऑस्मोसिस क्या होता है? तो आपने मोस्टली क्या पढ़ा है, देखो हाई कंसंट्रेशन से फ्लो होना टू लो कंसंट्रेशन, किसके लिए बात हो रही है? ये सॉल्वेंट के लिए। ये बात हो रही है सॉल्वेंट का हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाना। जैसे ये क्या है, ये क्या है, ये है सॉल्वेंट, है ना, ये सॉल्वेंट है, ठीक है जी। और ये क्या है, ये क्या है, ये सॉल्यूशन है। तो सॉल्वेंट का हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाना, ठीक है, ओके। और ये क्या, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है। अच्छा, एक और डेफिनेशन समझ लो, lower concentration of solute, solute की लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट, है ना। अगर हम सॉल्-, ये बेसिकली बात करते हैं हम सॉल्वेंट की लैंग्वेज में कि हायर कंसंट्रेशन से, ये देखो हायर कंसंट्रेशन लोअर कंसंट्रेशन में जाएँगे सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल, और थ्रू सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, मतलब बहुत पतली एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन दी हुई होगी, ठीक है। तो there are many phenomena which are observe, जो अपने घर पे आप ऑब्जर्व करोगे नेचर में एट होम। फॉर एग्जाम्पल जो कच्चा मैंगोज है श्रिवल हो जाता है व्हेन पिकल्ड इन ब्राइन, यानी कि सॉल्ट वाटर में, नमक के पानी में आप डालोगे तो विल्टेड फ्लावर रिवाइव, है ना, when place in fresh water में रखोगे तो वे क्या हो जाएँगे, दोबारा से जिंदा हो जाएँगे बढ़िया से। Blood cell collapse when suspended in saline water, sodium chloride और पानी के वाटर में रखोगे कोलैप्स हो जाएँगी। We look into these process, we find one thing common in all that they, uh, all these substance bound by membrane से बाउंड है ना वो सब में। अगर ये तीनों एग्जाम्पल दिए हुए हैं जैसे मैंगो सब में, these membrane can be of animal की, uh, मेम्ब्रेन हो सकती है और वेजिटेबल ओरिजिन की भी हो सकती है। And these occur naturally such as pig's bladder और पार्चमेंट और can be synthetic such as cellophane, तो सिंथेटिक भी हो सकती है। These membrane appears to be continuous sheet और फिल्म, ये मतलब कई सारी ऐसी पतली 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 बहुत ज़्यादा झिल्ली टाइप, झिल्ली बोल सकते हैं। Yet they contain a network of sub microscopic hole, बहुत छोटे, बहुत ही छोटे छोटे होल्स होते हैं और पोर, ठीक है। जैसे मान लो कि ये मतलब ये हैं, ये इस टाइप से, इस टाइप से ये होल है, ठीक है। तो जब उनको जूम करके देखोगे तब वो होल से नजर आएँगे ये इस कंडीशन में। स्मॉल सॉल्वेंट मॉलिक्यूल, ये देखो, small solvent molecule like water can pass through these holes but the passage of big molecule, मतलब कि जो ये बीच में दिया हुआ है इसमें, इसमें केवल सॉल्वेंट जा सकता है, इसमें केवल ये, ये इसमें केवल सॉल्वेंट जा सकता है, ठीक है। ये देखो लाइक, हाँ, like solute is hinder, solute को दिक्कत होगी, रुकावट। Membrane having this kind of property are known as, इस ये टाइप जो मेम्ब्रेन है इसको सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन बोल सकते हैं। सेमी मतलब थोड़ी बहुत, परमिएबल मतलब फ्लो ऑफ, मतलब इधर से उधर, उधर से इधर, ये परमिएबिलिटी बोलते हैं ना।
Assume that one only solvent molecules can pass through the semi-permeable membrane. If this membrane is placed between the solvent and solution as figure 2.9 में दी हुई है, the solvent molecule will flow through the membrane from pure solvent to the solution. तो pure solvent से solution की तरफ चले जाएंगे इसमें, ठीक है, यही बोल रहे हैं। This process of flow of the solvent is called, इस process को osmosis बोलते हैं। The flow will continue till the equilibrium is attained. जब तक equilibrium नहीं आएगा चलता रहेगा ये। The flow of the solvent from its side to the solution across a semi permeable membrane can be stop. Stop किया जा सकता है ये सॉल्वेंट का, जो ये सॉल्वेंट, ये जो सॉल्वेंट भाग रहे हैं ये इधर को, एक मिनट अब रेड पेन ले लेते हैं थोड़ा सा। हाँ, ये जो, ये जो सॉल्वेंट भाग रहे हैं ये, ये देखो ये, ये सॉल्वेंट है, ये जो सॉल्वेंट सेमी परमिएबल से इधर को भागेंगे तो इसको रोका जा सकता है। कैसे? यहाँ पे प्रेशर लगा दो एक, भाई जो ये जा रहे हैं यहाँ पे इतना प्रेशर लगा दो कि ये यहाँ तक ना जा, यहाँ तक तो जाएं, फिर ये फिर पार ना कर पाएँ, बस ये प्रेशर पाई लग गया, ठीक है, ओके। स-, स-, और if some extra pressure apply on the solution, this pressure the that just, ये इतना प्रेशर कि केवल, मतलब ज़्यादा नहीं, केवल फ्लो का, सॉल्वेंट का फ्लो रोक दे, is called osmotic pressure of the solution. जो ये, ये जो प्रेशर है ये केवल उतना प्रेशर लगा है जितना ये इसको धक्का मारे और भाई यहाँ रुक जा, ये कि भाई यहाँ रुक जा, इससे ज़्यादा नहीं जाना। The flow of solvent, solvent का flow from dilute solution, flow solvent का flow dilute solution to the concentrated solution. तो सॉल्वेंट का फ्लो डाइल्यूट सॉल्यूशन से कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन अक्रॉस, यानी कि डाइल्यूट सॉल्यूशन से ये कंसंट्रेशन सॉल्यूशन की तरफ जा रहा था, इसको रोका। मैं, मैं, अ, is due to the osmosis, osmosis कहलाता है ये, है ना। आपने ये जो प्रेशर है ये osmotic pressure. The important point to be kept in mind is that the solvent molecule always flow from lower concentration to higher concentration of the solution. अब ये भी याद करो, the important point to be kept mind में रखा जाए कि that solvent molecule always flow from lower concentration to higher concentration of solution. The osmotic pressure has been found to depend on the concentration of the solution. तो osmotic pressure किस पे डिपेंड करता है? Has been found to be depend on the concentration of the solution, solution की कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। Been found to be depend on the concentration of, भाई इसी पे तो ये जो कितनी कंसंट्रेशन है इसी पे तो डिपेंड कर रहा है ना, ठीक है।
तो ऑस्मोटिक प्रेशर, ये, ये क्या प्रेशर है, ए, ये, ये वाला जो प्रेशर है, osmotic pressure of a solution is the excess pressure that must be applied to a solution to prevent osmosis. ये वो वाला एक्स्ट्रा प्रेशर है applied to a solution to prevent osmosis, osmosis रोकने के लिए जो प्रोसेस है ना, बस आप इतना याद रखो, flow of water molecule from semi permeable membrane, और ये इधर को जा रहा है, ठीक है, हायर कंसंट्रेशन से लोअर इधर को ही तो जा रहे हैं ना ये सॉल्यूशन की तरफा। तो इसको रोकने के लिए, इस ऑस्मोसिस को रोकने के लिए जो लगाया गया प्रेशर है उसको बोलेंगे to stop the passage of solvent molecule through a semi permeable membrane to the solution. This is illustrated in figure 2.10 में। Osmotic pressure is a colligative property, colligative property है जो हम पढ़ रहे हैं, as it depends on the number of solute molecule. ये किस पे डिपेंड कर रही है, number of the solute molecule पे डिपेंड कर रही है, and not on their identity. कौन से मॉलिक्यूल हैं क्या हैं उन पे डिपेंड नहीं कर रही है, कितने हैं कौन, इन पे डिपेंड कर रही है। फॉर डाइल्यूट सॉल्यूशन की बात करें, it has been found experimentally देखा गया that osmotic pressure is proportional to the molarity, ठीक है, C of the solution at a given temperature, pi is equal to ये दिया हुआ है सी आर टी, ठीक है। आप ऐसे याद कर लो, अरे आपने ये सुना है P V is equal to N R T, है ना, ठीक। तो पी इज इक्वल टू यानी कि pressure is equal to N upon V, N upon V R T, तो ये क्या हो गए, ये हो गई कंसंट्रेशन पे, तो यही है बस। तो P is equal to C R T, ठीक है, तो P is equal to C R T. Here ये जो भी दिया हुआ है, है ना, pi is the osmotic pressure and R is the gas constant, तो N two upon V R T. Here V is the volume of solution, तो वी क्या है, volume of solution in litre containing N two mole, है ना, हमने जो ये सॉल्यूट मिलाया था एन टू, तो वो है mole of solute. W two gram of the solute हो गए, मोलर मास एम टू हो गए इन द सॉल्यूशन। अब फिर इससे आप निकाल सकते हो, भाई इतना पता है आपको मोल मा-, मोल, मोल क्या है, given mass upon molecular mass, ठीक है। तो आपको डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू जो जो निकालना होगा आप मोलर मास भी इससे पता कर सकते हो, जो हमें पता करना है। Measurement of osmotic pressure provide another method of determining molar mass of solute. तो measurement of osmotic pressure, osmotic pressure का जो मेजरमेंट कर रहे हो, provide another method of determine, एक और तरीका है मोलर मास। जैसे क्या आपने पहले क्या निकाला था, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट देख रहे थे, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट देख रहे थे, अब आप क्या है ऑस्मोटिक प्रेशर के थ्रू भी चल सकते हो। This method is widely use to determine molar mass के लिए ऑफ प्रोटीन, जो बड़े बड़े मॉलिक्यूल हैं, पॉलीमर। तो ये CBSE में या NEET में ये एक दो जो वो पर्टिकुलर क्वेश्चंस आते हैं ना लाइन बाई लाइन के अकॉर्डिंग, तो ये देख लो प्रोटीन बड़े बड़े मॉलिक्यूल के लिए क्या तरीका है मोलर मास निकालने का, वो निकालने का है ऑस्मोटिक प्रेशर के थ्रू हम निकाले जा सकते हैं, ठीक है जी। चलो अब हम पढ़ते हैं हाँ चलो, नहीं लाइन भी नहीं छोड़नी, लाइन तो बहुत बड़ी पाप है, लेकिन हम the osmotic pressure method has the advantage over the method as pressure measurement is around the room temperature and the molarity of the solution is used instead of molality. तो थोड़ा सा जल्दी पढ़ रहे हैं, थोड़ा सा उसके बाद कॉलिगेटिव शुरू कर देंगे। As compare to other colligative property, मतलब इसमें क्या फ़ायदा है जो हम कर रहे हैं, its magnitude is large even for dilute solution भी लोगे ना तो मैग्नीट्यूड लार्ज है, मतलब शार्प वैल्यू आएंगी। This technique is sharp value in the sense कि शार्प निकलेगा बिल्कुल। Osmotic pressure for determination of molar mass of solute is particularly useful for biomolecule के लिए, है ना। बस ये याद रखो कि बायोमोलिक्यूल जो होते हैं ना, जनरली बड़े molecule not stable at higher temperature पे बाय एंड पॉलीमर है पुअर सॉल्युबिलिटी, तो उनके लिए हम ये ऑस्मोटिक प्रेशर का तरीका निकालते हैं कि उनका अगर मोलर मास आपको निकालना है तो। हाँ, एक और है word, the solution having same osmotic pressure, दो सॉल्यूशन दिए हुए हैं ए और बी, तो same osmotic pressure at a given temperature पे आर कॉल्ड, उनको बोलते हैं isotonic solution. When the such solution are separated by semi permeable membrane, no osmosis occur between them. मान लो एक ये इधर दिया हुआ है और ये उस, ये है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, एक ये दिया हुआ है, इ-, इसकी और इसकी ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है तो इसको बोलेंगे आइसो, आइसोटोनिक सॉल्यूशन। ठीक है जी, तो उसमें occur between them. For example osmotic pressure associated with the fluid inside the blood cell, अगर ब्लड सेल की बात करें, is equivalent to that 0.9% mass by volume. ठीक है, ऑस्मोटिक प्रेशर कितना है हमारे ब्लड सेल अंदर, कितना, 0.9% mass upon volume. Sodium chloride solution called normal saline solution and it is safe to inject intravenously. तो आप जो ये इंजेक्शन देते हो तो ऐसा ना हो पता चला आपने ऑस्मोटिक प्रेशर ज़्यादा का दे दिया तो दिक्कत हो जाएगी ब्लड में, है ना। ऑन द अदर दूसरी साइड बात करें, if we place cells in the solution containing more than, अगर हम सेल वो रखें solution containing more than 0.9% mass by volume, इससे ज़्यादा sodium chloride, water will flow out of the cell, पानी जो है बाहर निकल जाएगा। इसलिए इंजेक्शन का बहुत रोल है। अब आप समझ गए हो जो NEET के बच्चे, हम हर चीज़ इसलिए कहीं ना कहीं कनेक्टेड है। तो पता चला आपने ज़्यादा का ऑस्मोटिक प्रेशर दे दिया तो वो पानी बाहर निकल जाएगा, will flow and they would shrink, तो सेल हमारी ये श्रिंक हो जाएंगी, है ना। Such a solution is called hypertonic, अगर ये ज़्यादा का दिया है तो इसको बोलते हैं hypertonic. If the salt concentration is less than 0.9%, अगर वो जो आपने जो सॉल्ट कंसंट्रेशन है कितनी 0.9% से कम है, solution is said to hypotonic, मतलब कम, हाइपो कम, हाइपर जहाँ आता है ज़्यादा, और ठीक है आइसोटोनिक मतलब equal. In this case water will flow into the cell, तो पता सेल्स के अंदर फिर वाटर का फ्लो हो जाएगा। If you place this solution and they would swell, swell हो जाएगी फिर, ठीक है। चलो एक मिनट, रिवर्स ऑस्मोसिस, हाँ तो ये रिवर्स ऑस्मोसिस पढ़ लो बच्चों, उसके बाद अपना तो देखो ये क्या है, ये फ्रेश वाटर है, सॉल्वेंट है, ठीक, ये सॉल्वेंट है, फ्रेश वाटर है, और ये सॉल्ट वाटर है। तो यहाँ से यहाँ जाना था, यहाँ से सॉल्वेंट यहाँ जाना था, ये आपने पानी, पानी को, पानी को शुद्ध बना रहे हो, प्योर बना रहे हो। तो ये कैसे हो रहा है? तो ये फ्रेश वाटर से इस, इस साइड में जाना है, ठीक है, आपने एक प्रेशर लगाया, ठीक, तो ये जाना बंद कर दिया, ठीक है जी, जाना बंद कर दिया। अब आपने ये प्र-, ये यहाँ तक रह गया, यानी फ्रेश वाटर। अब आपने एक प्रेशर लगाया था जो हम ऑस्मोटिक प्रेशर कह रहे थे। अब ये आप और प्रेशर लगा दो तो जो पानी दूसरी साइड और पहुँच जाएगा, सॉल्ट वाटर से पानी निकलने लगेगा। तो ये वाला जो आएगा ये प्योर वाटर आएगा, और प्योर वाटर ये आपको पीने में चाहिए। समझ में आ गया? अब तो यही है रिवर्स ऑस्मोसिस, उल्टा ऑस्मोसिस हो गया। कहाँ तो ऑस्मोसिस हो रहा था, वो ये फ्रेश वाटर इधर जा रहा था, अब ये क्या हुआ, सॉल्ट वाटर से पानी पानी इधर चला गया, ये यहाँ पे हमें मिल जाएगा प्योर शुद्ध वाटर। ठीक है, ये चीज़ आप पढ़ सकते हो, समझ सकते हो, अब समझना भी पड़ेगा। The direction of osmosis can be reserve if a pressure larger than the osmotic pressure से ज़्यादा लगा दो तो apply to the solution side में, that is now the pure solvent flow out of the solution through the semi permeable membrane. इस फिनोमेना को रिवर्स ऑस्मोसिस कहते हैं। And is of great practical utility. Practically utility है भैया, हमें फ्रेश वाटर चाहिए, वो जो आरओ आते हैं, है ना, आरओ आते हैं, कैंट का आरओ, वो सब। Reverse osmosis is use in the desalination of sea, है ना, डीसैलाइनेशन मतलब सैलाइन वाला, डी मतलब निकालना, सैलाइन, सैलाइन मतलब एन ए सी एल, ये समुद्र से निकलता है ना ये नमक वगैरह। A schematic setup for the process on, ये दिखाया हुआ है। When pressure more than osmotic pressure is applied, pure water is squeezed out of the sea water through the membrane. इससे अपना प्योर वाटर यहाँ से अब उल्टा यहाँ चला जाएगा। ठीक है, a variety of polymer membrane are available for this purpose. बहुत सारी ये, ये जो है ना, ये, ये बहुत सारी मेम्ब्रेन है बहुत तरीके की। The pressure required for the reverse osmosis is quite high होता है। A workable porous membrane is film of cellulose acetate. ये जरा देख लेना एक बार किसकी बनी होती है, सेलुलोज एसीटेट की, place over a suitable support. Cellulose acetate is a permeable to water but impermeable to impurities. तो ये जो पानी जो कैंट वगैरह में है ये किसकी बनी होती है, और भी बन सकती है, ऐसा कुछ नहीं, सेलुलोज एसीटेट की, मतलब रखा जाता है कि एनिमल की ना हो, जैसे जो लोग वेजिटेरियन वगैरह हैं तो ये इस टाइप की सिंथेटिक बना लेते हैं। These days many countries use desalination plants to meet their potable water requirement. तो अपना पीने के लिए बहुत सारी कंट्रियां हैं जो ये चीज़ें कर रही हैं। ठीक है बच्चों, चलो तो नेक्स्ट वीडियो में हम एबनॉर्मल मोलर मास को देखेंगे। ठीक है।